नमस्तुभ्यम। आज के टाइम पे एक बहुत ही बड़ी चीज़ देखने को मिल रही है हर एक घर में कि भैया मेरे हस्बैंड मेरी बात नहीं सुनते, भैया मेरे वाइफ मेरी बात नहीं सुनते, मेरे बच्चे मेरी बात नहीं सुनते हैं। तो ये छोटी सी वीडियो आप सभी के लिए है। बस कुछ नहीं करना है, भोजन में मिला करके एक छोटी सी चीज़ उस इंसान को खिला देना, वो आपकी बात हमेशा मानेगा। और ये जितने उपाय बताऊँगा पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा, ठीक है। इस पूरी वीडियो में किसी से अपनी बात मनवाने के चार उपाय की बात करेंगे। चारों उपाय आप सुनिएगा, जो आपको इजी लगेगा, आसान लगेगा, अपने घर में वो आप अप्लाई करेंगे, ठीक है ना। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हम लोग उपाय की बात यहाँ पे करने जा रहे हैं, जो कि आपको बेलपत्र से करना, ठीक है। कितनी बेलपत्र लेनी है? सात बेलपत्र लेनी है। लेकिन हमें बेलपत्र तो लेनी है, लेकिन ऐसी बेलपत्र लेनी है कि उसकी ठूट थोड़ी सी लंबी हो। क्यों? क्योंकि हमें इसकी ठूट को तोड़ लेना है और इसी ठूट का इस्तेमाल करना, ठीक है। सात बेलपत्र की ठूट लेना और सात बेल, साथ ही साथ एक तांबे का लोटा लेंगे और उस तांबे के लोटे में जल भरना, ठीक है। जल आपका अपने घर का होगा। और उसके बाद में लेके पहुंच जाएंगे महादेव के मंदिर में। यह उपाय आप अपने घर पे नहीं कर सकते, महादेव के मंदिर में ही करना, ठीक है। दिन की भी कोई बात नहीं है, सुबह दोपहर शाम रात कभी भी कर सकते हैं। फेस रखना होगा उत्तर दिशा यानी कि नॉर्थ डायरेक्शन। आपके पास में सात बेलपत्र है और सात बेलपत्र की ठूठ है, अरे है कि नहीं है। आपको क्या करना है, आपके घर का जो इंसान गुस्सा करता है, क्रोध करता है या फिर आपकी बातों को नहीं मानता है, उस इंसान का नाम और गोत्र बोल करके पहले तो उस बेलपत्र की जो ठूठ होगी ना, उस सात की सातों ठूठ को भोले शंकर के शिवलिंग के ऊपर यहाँ पे रख देंगे, ठीक है। जब उस ठूठ को रखोगे तो नाम और गोत्र तो उस इंसान का बोलेंगे बोलेंगे, साथ ही साथ नीलकंठेश्वर महादेव का स्मरण करेंगे। कौन से महादेव? नीलकंठेश्वर महादेव का स्मरण करेंगे। स्मरण करने के बाद में जो आपके पास में सात बेलपत्र बची हुई है वो एक एक करके भोलेनाथ के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना और फिर एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से इसी बेलपत्र के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोल के समर्पित करोगे। अब देखो मेरी बात सुनना, करना क्या है। ये जो बेलपत्र की ठूठ आपने माता अशोक सुंदरी के स्थान पे नीलकंठेश्वर महादेव के नाम से चढ़ाया है, उन सभी बेलपत्र की ठूठ को उठा लेंगे, ठीक है। इसको लेके आप अपने घर जाएंगे। जो इंसान गुस्सा कर रहा, क्रोध कर रहा, बहुत मारना पीटना, अजीब अजीब हरकतें करना घर में, उस इंसान को उसी सात बेलपत्र की ठूठ को घर में अच्छे तरीके से कूट लो, पीस लो और जब भी उसे कुछ खाने के लिए दो, बस एक चुटकी मिला करके दे देना। आप इस उपाय को करके देखिएगा, सिर्फ एक बार इस उपाय को नीलकंठेश्वर महादेव के नाम से करके देखेंगे, उस इंसान का जो गुस्सा होगा, क्रोध होगा, आपकी बात अगर वो इंसान नहीं मानता है तो वो धीरे धीरे करके वो इंसान आपकी सारी बातों को मानना स्टार्ट कर देगा, ठीक है ना। आप सभी को करना है, कोई भी इस उपाय को भूलेगा नहीं। आप खुद तो करेंगे करेंगे और जिसके और लोगों के घरों में दिक्कतें हैं उनसे भी इस उपाय को ज़रूर कराएंगे, ठीक है। तो पहले उपाय की बात समझ में आ गई है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। दूसरा उपाय मैं आपको बताऊं बहुत ज़्यादा आसान है। पहला उपाय तो थोड़ा सा डिफिकल्ट है, कठिन है, लेकिन दूसरा उपाय तो बहुत ज़्यादा आसान है और सेम उपाय के सेम फायदे हैं आप किसी से भी अपनी बातें मनवाने के लिए, ठीक है। क्या करना है, आपको लेना होगा 5 लौंग, ठीक है। उन 5 की पांचों लौंग की जो फूल होगी ना वो कहीं से टूटी ना हो, मतलब फूल उसमें लगा हुआ हो। 5 लौंग लेंगे, एक तांबे का लोटा लेना, ठीक है। उस तांबे के लोटे में जल भरोगे और उसी जल के अंदर जो मैंने आपको 5 लौंग दिखाए हैं उसको आपको डाल देना, ठीक है। डाल दिया। इस कलश को लेना और जो इंसान क्रोध करता है, गुस्सा करता है, या फिर जिस इंसान से आपको अपनी बातों को मनवानी है, उस इंसान के हाथों से एक बार इस कलश को टच कराओगे, स्पर्श करा देना, ठीक है, छुआ देना। और छुआने के बाद में आपको लेके चले जाना है महादेव के मंदिर में। यह उपाय भी घर पे नहीं कर सकते, किसी भी दिन करो, आज करो, कल करो, परसों करो, किसी भी दिन महादेव के मंदिर में जाएंगे। जो भी पूजा पाठ आपको करनी हो, जो कुछ भी भोले शंकर के शिवलिंग के ऊपर आपको समर्पित करना है, चढ़ाना वगैरह है, आप सब चढ़ा दो। लास्ट में जो तांबे के लोटे में आपने 5 लौंग डाला है वो भोले शंकर के शिवलिंग के पास ही आपको रख देना, ठीक है। रखने के बाद में उनसे विनती करेंगे, प्रार्थना करेंगे, हमारे घर का ये इंसान है, बहुत ज़्यादा परेशान करता है, बहुत ज़्यादा गुस्सा करता, क्रोध करता, हे भोले शंकर, हे शिव शंभू, आप इसे ठीक कर दें। अपने अकॉर्डिंग आप प्रार्थना करेंगे। प्रार्थना करने के बाद में आप क्या करेंगे, इस कलश के जल को लेके आप अपने घर जाएंगे और जो इंसान गुस्सा कर रहा, क्रोध कर रहा, थोड़ा थोड़ा जल किसी भी चीज़ में मिला करके उसे पिलाना स्टार्ट कर दो। उसका जो गुस्सा होगा, जो क्रोध होगा, वो धीरे धीरे करके ख़त्म होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। 5 लौंग जब आपके कलश में लास्ट में बचे रहें, उनको आप निकाल करके किसी वट पेड़ के नीचे या फिर किसी पीपल पेड़ के नीचे ले जा करके फेंक देना। यकीन मानिए, इस उपाय को अगर आपने कर लिया तो उस इंसान का गुस्सा तो शांत होगा ही होगा, साथ ही साथ वो इंसान आपकी सारी बातों को ज़रूर मानेगा, ठीक है। दो उपाय आपको समझ में आ गए हैं। आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ। तीसरा उपाय आपको दो चीज़ों में काम आएगा, ठीक है। पहला तो आप किसी से अपनी बात मनवा ही सकते हो, ठीक है, कोई इंसान आपकी बातें नहीं मान रहा तो आप तो बात मनवा सकते हो। दूसरा ये उपाय कर सकते हैं, अगर कोई भी इंसान किसी भी प्रकार का नशा करता है, चाहे वो नशा शराब का हो, चाहे वो नशा किसी भी, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं दुनिया में, कैसा भी नशा करता है वो छूट जाएगा, ठीक है। लेकिन उसके लिए एक छोटा सा काम आपको और करना है, वीडियो को सभी को लाइक करना है और जितने भी भाई बहन मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है ना। देखो, समझने की कोशिश करना, आपको क्या करना है, जाना होगा बेल पेड़ के नीचे। किसी भी दिन किसी भी वक्त चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है।
बेल पेड़ के नीचे जा करके जो बेल पेड़ की छाल होती है ना, उसको निकाल लेना, ठीक है। तो बेल पेड़ की जो छाल होगी उसको निकाल लेना। निकालने के बाद में इस छाल को किसी भी पानी में आधे घंटे तक डाल करके भिगा देना। जब भिगा दोगे ना तो ये जो डाल होगी ये हल्की सी मुलायम हो जाएगी, पतली हो जाएगी, ठीक है। उसको किसी भी चीज़ में घिस करके उसका पेस्ट तैयार करना, थोड़ा गाढ़ा पेस्ट तैयार करेंगे और छोटी-छोटी उसी पेस्ट से आपको सात गोलियां बनानी है। कितनी गोलियां बनाओगे? सात गोलियां बना लेना। और उन सात गोलियों के साथ में एक आपको मिट्टी का बर्तन लेना है और उस मिट्टी के बर्तन में जल भरेंगे और लेके चले जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। फेस रखना होगा उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। सबसे पहला काम करेंगे, उस मिट्टी के बर्तन से भोलेनाथ के शिवलिंग के ऊपर जल चढ़ाएंगे कुंदकेश्वर महादेव के नाम से। किसके नाम से? कुंदकेश्वर महादेव के नाम से जल चढ़ाएंगे। जल चढ़ाने के बाद में आपके पास में जो बेल पत्र, जो बेल पेड़ की ठूट, सॉरी, बेल पेड़ जो आपने घिसा हुआ है उसकी छाल को, उसकी छोटी-छोटी सात गोलियां हैं, उसे शिवलिंग के ही ऊपर सात जगहों पे आपको नीलकंठेश्वर महादेव के नाम से रखना होगा। किसके नाम से? नीलकंठेश्वर महादेव के नाम से रख देना। हाथ जोड़ करके विनती कर लेना, प्रार्थना कर लेना कि हमारे घर का इंसान है, बहुत क्रोध करता है, बहुत गुस्सा करता है, हे शिव शंभू, हे भोलेनाथ, आप इसे ठीक कर दें, या फिर ये इस तरीके का नशा करता है, आप इसे मुक्ति, नशा मुक्त कर दें। ठीक है, प्रार्थना करना। उसके बाद में इन सात की सात आपको गोलियों को उठाना होगा, उसे लेके अपने घर जाएं। जो इंसान नशा करता है, गुस्सा करता है, उसे उन सात गोलियों को डेली थोड़ा-थोड़ा करके किसी भी चीज़ में मिक्स करके खिलाना स्टार्ट कर दो। उसका जो गुस्सा होगा वो तो शांत हो ही जाएगा, साथ ही साथ उसको जो नशे की हैबिट होगी, लत लगी होगी, वो लत, वो नशे की हैबिट भी धीरे-धीरे करके छूट ज़रूर जाएगी, ठीक है। करिएगा सभी लोग। तो यहाँ पे हम लोगों ने तीन उपाय की बात तो कर ली है, आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के सबसे आखिरी और बहुत ही छोटे से उपाय की। और इस उपाय से भी आप अपने घर में क्रोध को ख़त्म कर सकते हैं, लड़ाई को ख़त्म कर सकते हैं और किसी से भी अपनी बातें मनवा सकते हैं, ठीक है। उसके लिए आपको लेना होगा मिश्री के ग्यारह दाने। कितने दाने लोगे? गिन करके मिश्री के ग्यारह दाने लेना, ठीक है। ले लिया। लेने के बाद में आपको लेना होगा एक बेलपत्र, बहुत ही प्यारी सी सुंदर सी मात्र एक बेलपत्र लेंगे। बेलपत्र को लेने के बाद में आपको इस तरीके से एक मिट्टी का दिया लेना है, ठीक है। इस दीपक को आपको जलाना नहीं है, बस आपको ऐसे ही मिट्टी का दिया लेना है। और इस मिट्टी के दीपक में सबसे पहला काम करेंगे, जो मैंने आपको बेलपत्र दिखाया उस बेलपत्र को आपको इस पे रख लेना होगा, ठीक है। बेलपत्र को रखने के बाद में जो मिश्री के मैंने ग्यारह दाने आपको दिखाए उसको भी इसी बेलपत्र के ऊपर रखना होगा और रखने के बाद में पहुंच जाएंगे भोले शंकर के शिवलिंग के पास में, ठीक है। शिवलिंग को उस दीपक को टच मत कराना, बस उस इंसान का नाम और गोत्र बोल करके महादेव के शिवलिंग के पास में उसी दीपक को रख करके भोग लगा देना, ठीक है। विनती करेंगे, प्रार्थना करेंगे, हमारे घर का इंसान है, क्रोध करता है, गुस्सा करता है, नशा करता है, आप इसे ठीक कर दें।
प्रार्थना करने के बाद में दीपक में से बेलपत्र को उठा करके भोलेनाथ के शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना और जो 11 के 11 इसमें मिश्री के दाने हैं उसे लेकर के आप अपने घर चले जाएंगे। और जो भी इंसान क्रोध करता है, गुस्सा करता, आपकी बात नहीं सुनता, उस मिश्री के दाने को किसी भी चीज़ में मिला करके आपको खिलाना स्टार्ट करना है। उस इंसान की जो बुरी आदतें होंगी, गंदी हैबिट होगी, वो धीरे धीरे करके छूट ज़रूर जाएगी। ठीक है, तो मैंने कोशिश की है आप सभी लोगों को इस पूरी वीडियो में चार उपाय बताए हैं। जो उपाय आपको सबसे अच्छे प्यारे लगते हों, कोई सा भी उपाय आप कर सकते हैं। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है, नहीं समझ में आया, नीचे कमेंट सेक्शन में पूछें। बाकी अगर आपको मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है, मैसेज बातें करनी है, तो आप हमें इंस्टाग्राम या फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। उसके लिए आपको सर्च करना होगा the natural planet 108। Shri शिवाय नमस्तुभ्यम।